Hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों ये है Dell की तरफ से आने वाला बहुत ही पॉपुलर Wireless Keyboard and Mouse का combo set, model number KM117। ये काफ़ी पॉपुलर मॉडल है Wireless Keyboard and Mouse का, जो कि अपने कैटेगरी में नंबर वन पोजीशन पे है। और यही सोचकर मैंने इसे लिया कि अगर ये कंप्यूटर एसेसरीज़ के कैटेगरी में नंबर वन पोजीशन पे है तो कुछ ना कुछ खास बात होगी इसमें। वैसे मेरे पास पहले से दूसरा ये Wireless Keyboard and Mouse का कॉम्बो सेट है जो कि लॉजिटेक का है, लेकिन मैंने इसे लिया ताकि मुझे लगा कि इसमें शायद आवाज़ थोड़ी कम होगी, उसकी वजह से मैंने ये Dell का KM117 model ख़रीदा था। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या ये Wireless Keyboard and Mouse का कॉम्बो सेट सच में नंबर वन पोजीशन के लायक है, इसे ख़रीदना चाहिए या नहीं चाहिए, इसके क्या फीचर्स हैं, क्या ड्रॉबैक्स हैं, ये सारा कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आइए आपको इस Keyboard and Mouse के कॉम्बो को मैं डिटेल में दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये है Dell की तरफ से आने वाला KM117 Wireless Keyboard and Mouse का कॉम्बो सेट, और ये कुछ इस तरह के डब्बे में आता है। इधर कुछ डिटेल्स हैं। वैसे ओरिजिन ऑफ कंट्री चाइना ही है, और यहाँ प्राइस आप देख सकते हैं तेरह सौ नाइन्टी नाइन रुपीज़, और इसी के आसपास में आपको ये ऑनलाइन मिलेगा। और पहले देख लेते हैं इस Mouse को। इसके साथ आपको मिलती है बैटरी, जिसे आपको यहाँ लगाना होता है। तो इसे आप यहाँ लगाकर इस तरह से बंद कर सकते हैं। और साथ में मिलता है आपको ये रिसीवर, जिसे आपको लैपटॉप में लगाना है। और इस Mouse को आप ऑन ऑफ भी कर सकते हैं यहाँ से, यहाँ से आप इसे ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। इसकी ग्रिप की बात करें तो काफ़ी सॉलिड ग्रिप है, बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। अब बात करते हैं इस Keyboard की। पहले पीछे की तरफ देख लेते हैं। यहाँ आपको मिलता है ये स्टैंड, यहाँ से आप इसकी दो बैटरीज लगा सकते हैं। और यहाँ आपको मिलता है एंटी स्किड रबर ग्रिप, ताकि ये स्किड ना हो आपके टेबल पे। और इसके कीज़ आप देख सकते हैं, ये चपटे वाले चिकलेट कीज़ हैं। ये जो नॉर्मल Keyboard के कीज़ होते हैं वो कुछ इस तरह के होते हैं, उठे हुए होते हैं, और इनमें आवाज़ ज़्यादा होती है, लेकिन इनमें आवाज़ बिल्कुल कम है, बहुत ही कम है।
अब इसके फीचर्स की बात करते हैं तो यहाँ जो सबसे मेन इसके जो एडवांटेजेस की बात करते हैं तो एक तो ये चिकलेट कीज़ हैं और काफ़ी स्मूथ है और साउंड बहुत ही कम है और कुछ अलग से यहाँ पे आपको मिल जाते हैं बटन्स और फंक्शंस वगैरह। लेकिन जो इसमें ड्रॉबैक हैं वो यहाँ आप देखिए कोई भी इंडिकेशन लाइट नहीं है नम लॉक के लिए या फिर कैप्स लॉक के लिए कोई इंडिकेशन लाइट नहीं है, जो इसका बहुत ही बड़ा ड्रॉबैक है और ना ही इसे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। वैसे इसके डिटेल्स में मेंशन किया हुआ है कि इसमें ऑटो स्लीप है, यानी कि अगर आप इसे इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली स्लीप मोड में चला चला जाएगा बैटरी बचाने के लिए। लेकिन ये कब स्लूप स्लीप मोड में जाता है और कैसे बैटरी बचाता है और फिर कब ऑन होता है, इसका तो आइडिया मुझे बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ आपको एक बैटरी का इंडिकेशन साइन मिलेगा, जो कि जब बैटरी आपकी डाउन हो जाएगी तभी आपको यहाँ से ब्लिंक होकर इंडिकेट करेगा कि आपकी बैटरी डाउन हो गई है। और जहाँ तक बैटरी लाइफ की बात करें तो मैं पिछले कई सालों से Wireless Keyboard और Mouse इस्तेमाल कर रहा हूँ और मैं लॉजिटेक का इस्तेमाल करता हूँ और वो आराम से ऑलमोस्ट नौ महीने से एक साल तक चलता है। और इसकी बैटरी लाइफ क्या होगी ये मैं फ़िलहाल नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि मैं अभी पिछले करीब ग्यारह एक महीने से ही इस्तेमाल कर रहा हूँ इसे। बाकी इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सॉलिड है, काफ़ी स्मूथ है। यहाँ जो मुझे एक और ड्रॉबैक लगता है कि यहाँ एक रिस्ट स्ट्रैप रिस्ट सपोर्ट देना चाहिए था, तो ये ज़रा अर्गोनॉमिक हो जाता और इस्तेमाल करने में ज़रा आसान होता। ये बिल्कुल वैसा ही है जो पुराने ज़माने में 10-15 साल पहले जो कीबोर्ड्स आते थे, ये वैसा ही Keyboard है, कोई इसमें नया कुछ डिज़ाइन नहीं है, सिर्फ ये चिकलेट कीज़ है जिससे साउंड कम आता है। और जो मेन ड्रॉबैक मैंने बताया आपको, ये नम लॉक और कैप्स लॉक यहाँ होना ही चाहिए और ये आपको तभी पता लगेगा जब आप इसे टाइप करेंगे। तो दोस्तों देखा आप लोगों ने इस इस Keyboard और Mouse के कॉम्बो को मैं पिछले ऑलमोस्ट वन में एक, एक मंथ से इस्तेमाल कर रहा हूँ। मैं ऐसा कोई भी प्रोडक्ट आपके सामने नहीं दिखाता हूँ जिसे मैंने तुरंत ख़रीदा और तुरंत डब्बे से निकाल कर चक्कू से काट कर आपको दिखा दिया और पाँच मिनट में ही अपना वर्डिक्ट भी बता दिया कि ये अच्छा है या ख़राब है। कई सारे यूट्यूबर्स ऐसा करते हैं, लेकिन मुझे वो सब पसंद नहीं है। मैं पहले इसे कुछ दिनों तक इस्तेमाल करता हूँ और उसके बाद ही आपको इन प्रोडक्ट्स के बारे में बताता हूँ। तो मेरी राय ये है कि क्योंकि मैं ऑलमोस्ट पिछले 20 सालों से कंप्यूटर वगैरह इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो मेरे ख्याल से ये जो मेरा पहले वाला Keyboard और Mouse का कॉम्बो सेट है ये ज़्यादा बेटर है इस Dell वाले Keyboard और Mouse से। लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सॉलिड है और दिखने में काफ़ी अच्छा है, चिकलेट कीज़ है, साउंड कम है। बाकी इसके ड्रॉबैक्स मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको ये ख़रीदना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां जाकर क्लिक करके इसे ख़रीद सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। नमस्कार एंड कीप लर्निंग।